वीवर्स कुछ लोगों के पास रचनात्मक और विनाशकारी शक्तियाँ होती हैं तो इंसानियत की रक्षा करने के लिए उन सभी को एक मैजिकल स्कूल में लाया जाता है, जहाँ उन्हें काफ़ी अच्छी ट्रेनिंग दी गई थी। और अब वो सब एक टीम बन गए थे, जो अर्थ पर हमला करने वाले बुरे एलियन से सभी को प्रोटेक्ट करते थे। लेकिन क्या हो, उन्हीं की टीम की एक लड़की को काफ़ी विनाशकारी शक्तियाँ मिल जाएँ और वो अपनी टीम पर ही हमला करना स्टार्ट कर दे तो क्या वो सब अर्थ के साथ साथ खुद को भी बचा पाएँगे? ये तो देख कर ही पता करना पड़ेगा। कहानी की शुरुआत में हमें जेन नाम की लड़की और उसके पेरेंट्स को दिखाया जाता है, जो कि कार में कहीं पर जा रहे होते हैं। कार में जैन की मदर अपने मनपसंद का गाना बजा रही होती है, लेकिन वो सॉन्ग जैन को बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, इसीलिए वो गाना चेंज करने के लिए कहती है। पर जैन की मदर उसे ये कह के मना कर देती है कि जब वो थोड़ी और बड़ी हो जाएगी, तभी वो अपने मनपसंद का गाना सुन पाएगी। पर अब जैन उस गाने से एकदम परेशान हो गई थी और अब वो वहाँ पर एकदम ज़ोर से चिल्लाती है, जिससे कि उनके कार का एक्सीडेंट हो गया था और उसमें जैन के मदर फादर दोनों ही मर गए थे। लेकिन ताजुब की बात ये थी कि जैन को जरा सी भी खरोच नहीं आई थी। डॉक्टर्स भी ये देखकर काफ़ी ज़्यादा शॉक हो गए थे। तभी उस हॉस्पिटल में चार्ल्स नाम का आदमी आता है और वो जैन से अचानक बात करने लगा था। चार्ल्स जैन को बताता है कि वो उसके जादूगरी के स्कूल में आ सकती है, जहाँ पर जैन की तरह ही अलग अलग पावर रखने वाले बच्चे पढ़ते थे। हाँ जैन के पास एक मिस्टीरियस पावर थी और इस बारे में उसे जरा सा भी अंदाज़ा नहीं था। तब चार्ल्स उसे समझाता है कि उसके पास ऐसी पावर्स है ना, जिससे कि वो चाहे तो अर्थ को प्रोटेक्ट कर सकती है या फिर बुरे रास्ते पर जाकर अर्थ को पूरा तबाह कर सकती है। तो अपने पावर्स को कंट्रोल करने के लिए चार्ल्स जैन को अपने स्कूल में बुला रहा था। अब जैन के माता पिता मर गए थे तो उसके आगे पीछे कोई भी नहीं था, इसीलिए वो चार्ल्स का ऑफ़र एक्सेप्ट कर लेती है और उसके स्कूल में ट्रेनिंग करने चले जाती है। और अब पूरे 20 साल बीत जाते हैं। यहाँ पर हमें नासा का एक स्पेस मिशन दिखाया जाता है, जिसमें कि उनका एक रॉकेट अंतरिक्ष की तरफ़ जा रहा होता है और उसके अंदर कई एस्ट्रोनॉट्स भी थे। और अंतरिक्ष में जाने के बाद उन्हें पता चलता है कि उनके रास्ते में बहुत सारे सोलर फ्लेम्स हैं और अगर उन लोगों ने जल्दी कुछ नहीं किया ना तो उनकी स्पेसशिप सोलर फ्लेम से टकरा जाएगी, जिससे कि कोई भी एस्ट्रोनॉट बच नहीं पाएगा। तो वहाँ के प्रेसिडेंट चार्ल्स को कॉल लगाते हैं, क्योंकि चार्ल्स ही एक था जो इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकता था। चार्ल्स भी उनकी मदद करने के लिए मान जाता है और अब चार्ल्स अपनी एक्समैन की टीम को बुलाता है, जो कि इस मिशन को परफॉर्म करेगी। उसकी टीम में तो जैन भी होती है, जो काफ़ी बड़ी हो चुकी थी। ये सारे लोग वो होते हैं जो चार्ल्स के मैजिकल स्कूल में पढ़ा करते थे और उन सभी के पास अलग अलग टाइप्स की पावर होती है। तो चार्ल्स ने उन पावरफुल स्टूडेंट्स का एक ग्रुप बना दिया था, जिसकी मदद से वो सभी अर्थ वालों की मदद करता था। और अब उनकी एक्समैन की टीम अपनी स्पेसशिप में निकल पड़ती है अंतरिक्ष की तरफ़। वो तो पल भर में ही अंतरिक्ष में पहुँच गए थे और तब वो अपने सामने देखते हैं कि नासा की एक स्पेसशिप ज़ोर ज़ोर से घूम रही थी, क्योंकि उनके स्पेसशिप का स्टेबलाइजर पूरी तरीके से खराब हो चुका था और अब बहुत सारे सोलर फ्लेयर्स उनकी तरफ़ बढ़ रहे थे। ये सोलर फ्लेयर्स इतने खतरनाक होते हैं ना कि अगर ये इंसानों के बॉडी से टच भी हो गए तो उनकी बॉडी अंदर से पूरा ब्लास्ट हो जाएगी। तब एक्समैन की टीम उन सभी को बचाने का जिम्मा उठाती है। उनमें से एक आदमी अपने पावर्स का यूज़ करके सबसे पहले उनके स्पेसशिप को स्टेबलाइज करता है और तब दूसरा आदमी अपने टेलीपोर्टेशन पावर का यूज करते हुए उनके स्पेसशिप में जाकर फंसे हुए एस्ट्रोनॉट्स को वापस लेकर आ जाता है। लेकिन उस स्पेसशिप का कमांडर अभी भी शिप में फंसा हुआ था, पर वो सोलर फ्लेयर्स काफी ज्यादा पास आ गए थे। उनके पास तो टाइम ही नहीं था कमांडर को बचाने का। वो लोग डिसाइड करते हैं कि वो अर्थ पर वापस लौट जाएंगे, लेकिन तभी उन्हें चार्ल्स का मैसेज आता है जो कि अर्थ पर रह के उन सभी के माइंड को मॉनिटर कर रहा था। चार्ल्स उन्हें बताता है कि वो कमांडर को बचा सकते हैं और ये काम सिर्फ जैन कर सकती थी। तो जैन का एक टीम मेंबर जो टेलीपोर्ट हो सकता था वो जैन को उसी स्पेसशिप में लेकर आ जाता है और जैन कमांडर को ढूंढना स्टार्ट कर देती है। कमांडर तो मिल गए थे, लेकिन अब उसके पास तीस सेकेंड से भी कम टाइम था कमांडर और खुद को बचाने के लिए। वो कमांडर को तो सेफ जगह पर भेज देती है, पर जैसे ही जेन वहाँ से बाहर निकलने जाती है वो सारे सोलर फ्लेयर्स नासा के स्पेसशिप में घुसने लगते हैं और अब जैन की बॉडी में भी पूरा सोलर फ्लेयर्स घुस गए थे। मतलब कि जैन अब बचने नहीं वाली थी। पर ऐसा होता नहीं, वो सारे सोलर फ्लेयर जैन के बॉडी में घुसने के बाद भी उससे कुछ भी नहीं हुआ होता है और जैन की बॉडी एकदम नॉर्मल स्टेट में रहती है और अंतरिक्ष में फ्लोट करने लग जाती है। उसके टीममेट्स कैसे भी करके उसे स्पेसशिप में लेके आ गए थे और अब वो जैन का इलाज करना स्टार्ट कर देते हैं। और जब वो सब सारे एस्ट्रोनॉट को लेकर अर्थ पर आ जाते हैं तो वहाँ के लोग उनसे काफी ज्यादा इम्प्रेस हो जाते हैं, क्योंकि एक्समैन की टीम ने साथ मिलकर सभी को बचा लिया था। वो तो सभी के सुपर हीरोज बन गए थे। चार्ल्स भी इस बात से काफी ज्यादा खुश था क्योंकि उसके स्टूडेंट्स ने मिलकर काफी अच्छा काम किया था। इसीलिए चार्ल्स उन सभी को एक पार्टी देता है जिसे सभी लोग काफी ज्यादा एंजॉय भी कर रहे थे। वहाँ पर जैन भी होती है जो कि अब सही कंडीशन में थी। वो तो वहाँ पर अपने दोस्तों के साथ काफी चिल कर रही होती है, पर जैसे ही जैन वहाँ पर लगी हुई आग को देखती है तो पता नहीं उसे क्या होने लगता है। उसके बॉडी में कुछ चेंजेस होना स्टार्ट हो जाती है और उसका सर दर्द से फटने लगता है। तभी वो एकदम जोर से चिल्लाती है और उसके बॉडी से बहुत ही स्ट्रॉन्ग शॉक वेव निकलती है जो वहाँ पर मौजूद सभी लोगों को जमीन पर गिरा देती हैं। और इसके बाद जेन एकदम से बेहोश हो जाती है। जब ये बात चार्ल्स को मालूम होती है कि जेन ने वहाँ पर ऐसा किया तो चार्ल्स उसे तुरंत अपने हेडक्वार्टर में बुला लेता है। दरअसल चार्ल्स और जेन के पास सेम ही पावर्स थी और वो थी मेंटल पावर यानी कि टेलीपैथी। बचपन में जब जेन के मदर फादर मारे गए थे तब जेन काफी ज्यादा डिप्रेशन में चली गई थी। वो तो अपने फैमिली वालों के मरने का रीजन खुद को मानती थी और ये सारी बातें जेन को पागल करती जा रही थी। तो इसीलिए चार्ल्स ने जेन के माइंड में बहुत सारे मेंटल वॉल्स बना दिए थे जिससे कि जेन ये सब भूल गई थी कि उसके मम्मी पापा का एक्सीडेंट कैसे हुआ था। पर जब से जेन को वो सोलर फ्लेम्स लगी है ना, तो उसकी वजह से जेन के दिमाग की वो मेंटल वॉल्स टूट गई हैं और अब उसे वो सब कुछ पता चल गया था कि उसके फैमिली वालों की डेथ कैसी हुई थी। उसे तो अब ये भी पता था कि उसके फादर एक्सीडेंट में बच गए थे। जब उन्हें पता चला कि जेन के पास बहुत सारी पावर्स हैं तो उन्होंने जेन को चार्ल्स के हवाले कर दिया ताकि वो जेन को अपने स्कूल में पढ़ा सके। चार्ल्स जब जेन के माइंड में वापस जाने की कोशिश करता है पर अब वो जेन के माइंड में घुस ही नहीं पा रहा था और ऐसा लग रहा था कि जेन की पावर्स काफी ज्यादा बढ़ गई हैं। तभी चार्ल्स के नाक से खून निकलने लगता है और वो एकदम से अनकॉन्शियस हो जाता है क्योंकि उसने जेन पर इतनी सारी पावर्स लगा दी थी ना जो वो सहन नहीं कर पा रहा था। और जब चार्ल्स को होश आता है तो उसे पता चलता है कि जेन हेडक्वार्टर से भाग गई है। जेन यहाँ पर अपने फादर से मिलने आ गई थी जिन्होंने बचपन में ही उसे चार्ल्स के पास छोड़ दिया था। और जब जैन अपने फादर से मिलती है तो वो उनसे काफी ज्यादा दुखी होती है, क्योंकि जैन के फादर ने इतने सालों में उसे कांटेक्ट करने की जरा भी कोशिश नहीं की। पर तभी जैन का फादर उसे बताता है कि उसकी वजह से ही उसकी माँ मारी गई थी। दरअसल वो एक्सीडेंट होने से पहले जैन जब चिल्लाती है तो उसने अपने पावर्स का यूज करके अपनी माँ को सुला दिया था, जिससे कि वो एक्सीडेंट हुआ और तब से उसका फादर जैन से नफरत करता है, इसीलिए उसने जैन को चार्ल्स को सौंप दिया था। ये बात सुनकर जैन काफी ज्यादा रूठ जाती है, क्योंकि अब उसके फादर जिंदा रहते हुए भी उसके लिए मर चुके थे। तभी वहाँ चार्ल्स अपनी एक्समैन की टीम के साथ आ जाता है, जो जैन को अपने साथ में लेने आया था। पर तभी वहाँ पुलिस आ जाती है, जो कि जैन को अरेस्ट करने आई थी। उन पुलिस वालों के सायरन का आवाज सुन के जैन का माइंड काफी ज्यादा पेन करने लगता है और तब वो अपनी पावर्स का यूज करके उन सारे पुलिस वालों की वैन को तोड़ते रहती है और उन्हें आसानी से उठाकर पटक देती है। जैसा कि आपको पता है कि जैन को बचपन से ही तेज आवाजों से काफी नफरत थी और उसी वजह से बचपन में उससे ये एक्सीडेंट हुआ था। जैन को कुछ भी समझ ही नहीं रहा था कि उसके साथ आखिर हो क्या रहा है, तो वो वहाँ से बिना कुछ किए जाने लगती है। पर तभी एक्समैन की टीम उसे रोकने की कोशिश करती है, जिसका कुछ भी फायदा ही नहीं था, क्योंकि अब जैन के पास ऐसी ऐसी पावर्स आ गई थी ना, जो एक्समैन के किसी भी मेंबर के पास नहीं थी। पर तभी भी वो सारे लोग जैन को रोकते रहते हैं और जैन से मार खाते रहते हैं। जैन की एक दोस्त उसे समझाने की कोशिश करती है कि अगर वो उनके साथ वापस स्कूल चलेगी तो सब कुछ ठीक हो सकता है। पर अब जैन का दिमाग एकदम से दर्द देने लगा था और उसने फिर से वही शॉक वेव जनरेट की थी, जिससे कि उसके फ्रेंड को चोट लग जाती है और वो मर जाती है। हालांकि जेन ऐसा कभी नहीं करना चाहती थी, पर ये सब कुछ एक्सीडेंटली हो गया था और तभी वो वहाँ से जल्दी उड़कर चले जाती है। अब जैन अपने एक दोस्त एरिक के पास आ गई थी, जिसके पास भी कुछ इसी तरीके की पावर्स थी। कुछ टाइम पहले वो भी अपने पावर्स पर कंट्रोल नहीं कर पाता था और वो तो अपने आसपास रहने वाले सभी को चोट भी पहुंचाता था, पर अब उसने अपने पावर्स को कंट्रोल करना सीख लिया था। तो अब जैन भी एरिक से ये सीखना चाहती थी कि वो अपने पावर्स को कैसे कंट्रोल कर सकती है। एरिक जैन की मदद करने के लिए तैयार हो जाता है, पर तभी एरिक के यहाँ पर मिलिट्री फोर्स आ जाती है जो जैन को ढूंढ रही थी। कमांडर एरिक के पास आता है और इससे जैन कहाँ है इस बारे में पूछता है, क्योंकि जैन ने पुलिस वालों पर हमला किया था और कई लोगों को जान से मार भी दिया था, इसीलिए वो सारे सोल्जर जैन को पकड़ने के लिए आए थे। पर तभी जैन घर से बाहर निकलती है और उन सारे सोल्जर्स के हेलीकॉप्टर को डिस्ट्रॉय करने लग जाती है, क्योंकि जैन को पता था कि वो लोग उसे ही पकड़ने आए हैं, पर वो कभी भी उनके साथ नहीं जाना चाहती थी। जैन उनके आखिरी हेलीकॉप्टर को डिस्ट्रॉय करने के लिए आगे बढ़ते रहती है, पर तभी एरिक जैन को रोकता है, लेकिन जैन की पावर्स के सामने उसकी पावर्स कुछ भी नहीं थी। पर तभी भी एरिक उन सोल्जर्स को बचाता रहता है और उन्हें वहां से जाने पर मजबूर कर देता है। एरिक जैन के इस बिहेवियर से काफी ज्यादा गुस्सा था, इसीलिए वो जैन को यहाँ से चले जाने के लिए कहता है, क्योंकि उसकी वजह से उन सभी की जान खतरे में पड़ सकती थी। और तब जैन वहाँ से उड़कर चले जाती है। अब हमें जंगलों में एक अजीब तरीके के एलियंस दिखाए जाते हैं, जिन्हें कि शेप शिफ्टर भी कहा जाता था, यानी कि ये एलियंस किसी का भी रूप धारण कर सकते थे।
उनमें से एक एलियन ने स्मिथ नाम की लड़की का रूप ले लिया था और तब वो उसके घर पर जाकर उसके सभी परिवार वालों को मार देती है और अब वो सीधा जैन के पास चले जाती है। बातों ही बातों में स्मिथ, जो कि एक एलियन थी, वो जैन के साथ काफी ज्यादा घुल मिल गई थी। स्मिथ जैन को बताती है कि उसके बॉडी में जो पावर्स है ना, वो दरअसल ऐसी सोलर एनर्जी है जो सामने आने वाले कितने भी बड़े प्लेनेट को डिस्ट्रॉय कर सकती थी और अब वो सारी एनर्जी जैन के बॉडी के अंदर थी। उस एनर्जी का यूज करके एक पूरे प्लेनेट को बनाया भी जा सकता था। वो एलियन जिसने स्मिथ का रूप धारण किया था, उनका पूरा प्लेनेट इन्हीं सोलर फ्लेयर्स की वजह से डिस्ट्रॉय हो चुका था और अब वो उन्हीं सोलर फ्लेयर का यूज करके अपने लिए नया प्लेनेट बनाना चाहते थे। तो स्मिथ जैन को उनके लिए एक नया प्लेनेट बनाने के लिए कहती है। जैन को अभी तक इस बारे में कुछ भी पता ही नहीं था और वो अपने फायदे के लिए जैन को यूज कर रही थी, पर जैन इस बारे में कुछ भी ज्यादा सोचती नहीं और स्मिथ को हाँ बोल देती है। यहाँ दूसरी तरफ जब एरिक उस स्कूल में जाता है जहाँ पर जैन और उसकी एक बेस्ट फ्रेंड पढ़ा करती थी, तब एरिक को पता चलता है कि जैन ने उसकी बेस्ट फ्रेंड को मार दिया था और अब एरिक काफी ज्यादा गुस्सा हो गया था तो वो ठान लेता है कि वो जैन को नहीं छोड़ेगा। वो भी अपने टीम मेंबर्स के साथ निकल पड़ता है उसे मारने के लिए। चार्ल्स को टेलीपैथी से पता चल गया था कि जैन अभी कहाँ पर है, तो वो अपने बचे हुए एक्समैन की टीम के साथ वहाँ पर पहुंच गया था। सबसे पहले जैन को मारने के लिए वहाँ पर एरिक आ गया था और अब वो अपने म्यूटेंट्स पावर का यूज करके जैन पर हमला कर देता है। लेकिन एरिक को कुछ ही टाइम में पता चल गया था कि उसकी ये पावर जैन के सामने कुछ भी नहीं थी और तब जैन एरिक को पकड़ लेती है और उसे काफी ज्यादा पेन देना स्टार्ट कर देती है। जैन को देखकर लग रहा था कि वो एकदम से बेकाबू हो गई है और जैसे ही वो एरिक को मारने जाती है तभी एरिक का दोस्त अपने आंख से लेजर बीम छोड़ता है जो सीधा जैन पर जाकर लग जाता है, जिससे कि एरिक वहां से बाहर गिरकर बच गया था। और अब चार्ल्स और उसके बाकी टीम मेंबर्स भी वहां पर पहुंच गए थे। चार्ल्स जैन के सामने आ जाता है और चार्ल्स तो सोच रहा था कि वो जैन से बात करके सब कुछ सॉर्ट कर देगा, लेकिन चीजें इतनी सिंपल भी नहीं होने वाली थी। चार्ल्स तो वापस से जैन के माइंड में जाने की कोशिश कर रहा था, पर जैन उसे खुद को कंट्रोल करने नहीं दे रही थी और वो तो अपनी पावर्स का यूज करके चार्ल्स को व्हील चेयर से उठाकर अपने पास लेकर आ जाती है। चार्ल्स भले ही जैन के माइंड में नहीं घुस सकता था, पर उसे पता था कि वो क्या कर रहा है। चार्ल्स जैन को उसके माइंड में जाने के लिए कहता है और जब जैन चार्ल्स के माइंड में जाती है तब उसे पता चलता है कि बचपन में उसके माता पिता के जाने के बाद चार्ल्स ने ही उसे संभाला था। उसने एक पेरेंट्स की तरह जैन की देखभाल की थी और उसे अपने स्कूल में ट्रेनिंग देकर इस काबिल बनाया था ताकि वो अपने पावर्स को कंट्रोल कर सके और उन्हें इंसानियत की भलाई के लिए यूज करे। ये सारी बातें जानने के बाद जैन को एहसास हो जाता है कि वो बुराई के रास्ते पर निकल पड़ी थी, पर अब उसे ये विनाशकारी शक्तियां नहीं चाहिए थी। तो जैन स्मिथ से कहती है कि वो उसके बॉडी से सारी कॉस्मिक एनर्जीज ले ले। जैन को इस बात का जरा सा भी अंदाजा नहीं था कि जिसे वो स्मिथ समझ रही थी दरअसल वो एक एलियन था और उसे तो वही कॉस्मिक एनर्जीज चाहिए ही थी। और अब उस एलियन ने जैन के बॉडी से वो सारी एनर्जीज लेना स्टार्ट कर दी थी। चार्ल्स को अब समझ आ गया था कि वो एक एलियन है और अगर ये पावर्स उस एलियन के पास चली गई ना तो वो पूरे अर्थ को तबाह करके अपने प्रजाति के रहने के लिए नया प्लेनेट बनाएगा। पर वो एलियन जैन की पूरी पावर्स ले पाती, उससे पहले वहाँ पर एक्समैन का मेंबर आ जाता है और उन दोनों पर लेजर बीम मारकर उन्हें अलग कर देता है। यहाँ सोल्जर्स ने सभी एक्समैन के मेंबर्स को कैद कर लिया था, क्योंकि उनकी वजह से शहर में बहुत ज्यादा तबाही होना स्टार्ट हो गई थी और अब वो सब कड़ी सजा के हकदार थे। पर तभी उस जगह पर वो सारे एलियंस आ गए थे जिन्होंने अलग अलग इंसानों का रूप ले लिया था और अब उन एलियंस ने सोल्जर्स पर हमला करना स्टार्ट कर दिया था। चार्ल्स सोल्जर्स को बताता है कि अगर उन सबको बचना है तो उन लोगों को एक्समैन की टीम को आजाद करना पड़ेगा और तब जाकर वो उन सभी को आजाद कर देते हैं। तो अब एक्समैन की टीम उन सभी एलियंस को रोकते रहती है और उन्हें मुंह तोड़ जवाब देती है। चार्ल्स कैसे भी करके जैन के पास पहुंच जाता है और वो तो जैन को सब कुछ बता रहा होता है कि जिसे वो स्मिथ समझ रही है, दरअसल वो सब एक खूंखार एलियंस थे जो उसके अंदर की कॉस्मिक एनर्जी को एब्जॉर्ब करने आए थे। जैन को अब उन एलियंस के बारे में सब कुछ पता चल गया था, तो अब वो उड़ते हुए बाहर चले जाती है और वहीं पर हमें स्मिथ को दिखाया जाता है जिसने कि जैन की बॉडी से थोड़ी एनर्जी निकाल ली थी और अब वो भी जैन की तरह काफी ज्यादा पावरफुल हो गई थी। वो एलियन जिसने स्मिथ का रूप धारण किया था वो एक्समैन के लोगों पर हमला करना स्टार्ट कर देता है। उसके सामने तो कोई भी टिक ही नहीं पा रहा था, लेकिन तभी वहाँ पर जेन आ गई थी और वो अपने सभी टीममेट्स को एक सेफ जगह पर लेकर चले जाती है जिससे कि उन्हें कोई भी चोट न पहुंचे। और अब जेन और वो एलियन आमने सामने थे। उस एलियन को तो जेन की पूरी पावर्स चाहिए थी, तो इसीलिए वो जेन का गला पकड़ लेता है और उसकी बची हुई कॉस्मिक पावर एब्जॉर्ब करना स्टार्ट कर देता है। पर कुछ ही टाइम में उस एलियन को पता चल गया था कि वो इतनी सारी कॉस्मिक पावर को एब्जॉर्ब नहीं कर सकता है। वो तो जेन से दूर भागने की कोशिश भी कर रहा था, पर जेन जबरदस्ती उसका हाथ पकड़कर अपने गले पर लगा देती है जिससे कि कॉस्मिक पावर्स उस एलियन के बॉडी में काफी ज्यादा क्वांटिटी में चली जाए। लेकिन ये सब करने से वहाँ के बाकी लोगों को भी चोट पहुंच सकती थी और कॉस्मिक पावर की रेडिएशन पूरे अर्थ पर फैल जाती। तो ये अवॉइड करने के लिए जैन उस एलियन को दूर कहीं अंतरिक्ष में लेकर चले जाती है और तब वो उसके बॉडी में अपनी सारी एनर्जीज ट्रांसफर करना स्टार्ट कर देती है। लेकिन जैन ने अगर ऐसा किया तो वो भी नहीं बच पाएगी। लेकिन अब जैन को किसी भी चीज की परवाह नहीं थी और उसे कैसे भी अर्थ को बचाना था, तो इसीलिए वो उस एलियन के बॉडी में अपनी पूरी एनर्जी डाल देती है और तभी वहाँ पर एक बहुत बड़ा ब्लास्ट हो जाता है जिसके शॉक वेव अर्थ तक पहुंच रहे थे। पर उस एलियन के साथ साथ जैन भी मर गई थी। उस धमाके के बाद वहाँ पर एक बहुत बड़ा फीनिक्स बर्ड दिखाया जाता है जो कि जैन का एक सिंबल था और उसे देखकर सभी लोग समझ गए थे कि जैन मर चुकी है। और अब इस बात को कई साल बीत गए थे। चार्ल्स ने अपने मैजिकल स्कूल से रिटायरमेंट ले ली थी और अब उस स्कूल का नया प्रिंसिपल उसका एक स्टूडेंट होता है। चार्ल्स जब वहाँ पर बैठकर कॉफी पी रहा होता है तभी वहाँ पर एरिक आ जाता है। वो दोनों एक टाइम पर बहुत अच्छे दोस्त हुआ करते थे, पर उनकी सोच में काफी डिफरेंस होने के कारण वो दोनों एक अलग ही रास्ते पर निकल पड़े थे। पर अब सब कुछ ठीक होने के बाद वो दोनों वापस से दोस्त बन जाते हैं और एक साथ मिलकर चेस खेलने लगते हैं। तभी हमें आसमान में वही फीनिक्स बर्ड दिखाई जाती है जिससे कि हम अंदाजा लगा सकते हैं कि जेन अभी भी जिंदा है। और इसी के साथ हमारी ये स्टोरी यहीं पर खत्म हो जाती है। व्यूअर्स, अगर आपको इस मूवी का सेकंड पार्ट चाहिए तो प्लीज कमेंट सेक्शन में बता दो। और अगर आपको मेरा एक्सप्लेनेशन एक परसेंट भी अच्छा लगा होगा ना तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि इससे मुझे काफी ज्यादा मोटिवेशन मिलता है आपके लिए नई नई स्टोरीज लेके आने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सी या।